तो दोस्तों माइनिंग ज्ञान के यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है देवेंद्र सिंह तोमर और जो भी अभी तक मेटल माइंस में जॉब कर रहे थे, प्राइवेट माइंस में कहीं ना कहीं जॉब कर रहे थे, राजस्थान में ज्यादातर लोग करते हैं, छोटी छोटी माइंस में काम कर रहे थे और वो एक ऐसी अपॉर्चुनिटी का इंतजार कर रहे थे कि यार प्राइवेट से हटकर अगर हम कहीं गवर्नमेंट जॉब मिल जाए तो क्या ही कहने उस चीज के। तो फाइनली आपका एनएमडीसी के द्वारा वह आपकी जो ड्रीम वैकेंसी है वो निकाल दी गई है और बहुत ही बल्क में निकाली गई है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्या करना है, कैसे करना है, हर एक चीज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, क्या लास्ट डेट है, क्या फीस होगा और उससे भी इंपॉर्टेंट एक बहुत ही प्यारी चीज है और अच्छी चीज है, है ना, जो कि आज तक किसी कंपनी ने नहीं प्रोवाइड की। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि कितनी वैकेंसीज हैं, किस किस चीज की वैकेंसीज हैं यहाँ पे। तो इसने जो है तो जूनियर ऑफिसर ट्रेनी की वैकेंसी इसके द्वारा निकाली गई है, जिसमें कि आपका एनवायरमेंट डिसिप्लिन में आपका सिंगल पोस्ट दिया गया है। आप बोलोगे सर क्या करेंगे, बताते हैं बताते हैं। माइनिंग वालों के लिए यहाँ पे 56 पोस्ट दी गई है और सर्वे वालों के लिए 9 पोस्ट है। माइनिंग वालों के लिए बहुत ही अच्छा स्कोप दिया गया है जो भी मेटल माइन से है, ठीक है। एंड उसके बाद अब देखते हैं यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्या होगा। तो जो एनवायरमेंट वाला जो एक सिंगल पोस्ट दिया गया है उसमें आपका degree in civil, chemical, mining, environment engineering, ठीक है, इनमें से किसी एक में आपका डिग्री होना चाहिए या फिर आपका पीजी होना चाहिए, पीजी डिग्री होना चाहिए environment management, engineering, environmental science, geology, chemistry, botany, और या फिर पीजी होना चाहिए degree in diploma in environment management 2 years duration वाला, ठीक है, या फिर डॉक्टरेट होना चाहिए, पीएचडी वालों को भी इसमें इनवाइट किया जा रहा है, ठीक है। तो अगर आप डिग्री वाले हैं तो भी अप्लाई कर सकते हो, अगर आप आ, ने कहीं से पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, और अगर आपने पीएचडी किया है तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, लेकिन है सिंगल पोस्ट, तो देख सकते हैं कि करना है कि नहीं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका माइनिंग वाला। अब माइनिंग वाले में आपका जो जूनियर ऑफिसर ट्रेनिंग की जो वैकेंसी उसमें बोलता है कि या तो आप, आपके पास क्या होना चाहिए, डिप्लोमा का सर्टिफिकेट, डिप्लोमा के सर्टिफिकेट के साथ आपके पास फोरमैन का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। कहाँ का फोरमैन का सर्टिफिकेट, ओपन कास्ट माइंस का, मेटल माइंस का होना चाहिए, ठीक है, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन इसमें बोल रहा है कि भाई आपके पास या तो डिग्री होना चाहिए with second class certificate, second class mines manager certificate competency in open cast metal mines, ठीक है। अब इसमें आपका एक कंडीशन ये डाला है कि आपके पास जो सर्टिफिकेट आया है उसके बाद क्वालिफिकेशन के बाद आपके पास 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो जिसके पास भी है वो इसके लिए एलिजिबल है।
आप अप्लाई कर सकते हैं। सर्वे वाले में आपका बोलता है डिप्लोमा इन माइनिंग और diploma in mines and mine surveying वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही उनके पास माइन सर्वेयर्स का, का सर्टिफिकेट होना चाहिए और पांच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, आपका इस फील्ड में, ठीक। तो ये आपका दिया गया था डिग्री और डिप्लोमा वालों के लिए। इसके बाद इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में कितनी पोस्ट है आपका दिया हुआ है क्या? हाँ ये रहा, तीन पोस्ट है यहाँ पर, ठीक है। इसमें आपका बोल रहा है डिग्री या डिप्लोमा इन माइनिंग, ठीक है, डिग्री या डिप्लोमा वाले, sorry degree in industrial engineering या फिर डिग्री इन माइनिंग और मैकेनिकल और प्रोडक्शन इंजीनियरिंग। लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन इसके साथ में होना चाहिए इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में, ठीक है, तो वो लोग ही अप्लाई कर सकते हैं। तो जनरली जो बीटेक किए हुए हैं, डिग्री जो डिग्री किए हुए हैं माइनिंग से, वो लोग एलिजिबल नहीं है, उनको पोस्ट ग्रेजुएशन करना पड़ेगा इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में, ठीक है। इसी तरीके से बाकियों का भी दिया हुआ है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर एज लिमिट की, तो थर्टी टू इयर्स यहाँ पे एज लिमिट है। पांच साल का रिलैक्सेशन एस टी एस सी और थ्री इयर्स का ओबीसी को दिया गया है। फिफ्टीन इयर्स तक का आपका एनएमडीसी के जो वर्कर्स है, डिपार्टमेंटल वर्कर्स हैं, उनको दिया गया है, ठीक है। अगर पे स्केल की बात करें तो आपका ट्रेनिंग के दौरान आपको सैंतीस हजार मिल रुपए मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद सैंतीस हजार से लेके एक लाख तीस हजार तक की आपकी सैलरी होगी और एक अच्छी गवर्नमेंट जॉब होगी, ठीक है। बहुत बेहतरीन मौका है। अब यहाँ पर आपका जो है तो दे दिया गया है कैटेगरी कैटेगरी वाइज कितना वैकेंसी है, ये चीज आप देख सकते हैं। अगर मैं बात करूं माइनिंग की तो इसमें आपका नौ एससी, चार एसटी, ओबीसी का पंद्रह और ईडब्ल्यूएस का छह और बाईस आपका जनरल में दिया गया है, ठीक है। इसी प्रकार से बाकियों का भी यहाँ पे दिया हुआ है। एप्लीकेशन आपका फिलअप करने के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करना है। यहाँ पर N M D C dot co dot in पर जाकर कैरियर्स पेज पर एप्लीकेशन फिल करने की जो डेट है वो स्टार्ट हो रही है आपका इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस सुबह दस बजे से लेकर आपका दस, दस नवंबर दो हज़ार चौबीस रात के बारह बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अच्छा खासा एक पीरियड दे दिए गए हैं ताकि आप अप्लाई कर सकें, ठीक है। हेल्पलाइन नंबर यहाँ पे सुबह दस बजे से छह बजे तक ये आपका दिया हुआ है, N M D C at the rate job apply dot in, इस पे ईमेल कर सकते हैं। अब आपका बात करते हैं कि भाई फीस कितनी है, तो फीस बहुत ही मिनिमल फीस है, ढाई सौ रुपये यहाँ पे ले रहा है, ठीक है, सभी से। और जो S T S C, physically handicapped, ex serviceman और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं उनको कोई भी फीस देने की जरूरत नहीं है, तो सिर्फ जनरल वालों को ही फीस पे करना होगा, ठीक है। अगर बात करें आगे देखते हैं क्या है आगे, तो बहुत अच्छा चीज आ गया है यार। ये देखिए, ये एनएमडीसी का, जैसे कि आप सबको तैयारी तो करनी ही होगी, ठीक है। तो एनएमडीसी का कोर्स आपका Mining Gyan 2.0 एप्लीकेशन पे लॉन्च हो चुका है, आप वहां पर जाइए और अपनी तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। एग्जाम होने वाला है इसका बेसिकली।
ठीक है। पहला चीज, दो फेज में आपका एग्जाम होना है, एक तो आपका स्किल टेस्ट होगा और दूसरा आपका रिटन टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में बहुत कुछ है आपका, वो बेसिकली क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ठीक है। उसके बारे में बारे में भी अभी मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। और आपका यह कोर्स मात्र तीन हजार रुपए का है, जिसमें कि हम आपको सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स और लाइव लेक्चर्स वो भी आपका डिजिटल बोर्ड वाले प्रोवाइड कराएंगे। आपका नॉन टेक्निकल नॉन टेक दोनों की आपकी प्रिपरेशन यहाँ पर करवाई जाएगी, ठीक है। इसके साथ ही जो फर्स्ट 50 स्टूडेंट्स हैं उनको 1000 रुपीस का स्पेशल डिस्काउंट दिया जा रहा है। तो ये 3000 का कोर्स आपको 2000 रुपए में मिलेगा फर्स्ट 50 स्टूडेंट्स को, ठीक है। तो जल्दी से जाइए और जल्दी से आप क्या करिए, परचेस कर लीजिए। चलो आगे बढ़ते हैं, चलो आगे देखते हैं क्या है आपका। अब आपको यहाँ पर बोल रहा है कि आपका जो पेमेंट करना है आपको यूपीआई, क्रेडिट कार्ड या फिर एसबीआई का किसी भी इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका बोलता है कि आपको जब फॉर्म फिलअप करेंगे तो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, 10वीं की मार्कशीट और आपका क्वालिफिकेशन का जो भी सर्टिफिकेट है वो, एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट है वो, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए और इसके साथ ही सिग्नेचर पे, कागज पे सिग्नेचर करके फिर आप फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट करिएगा। अप्लाई करने के बाद आपको जो है तो क्या मिल जाएगा, आपको एक प्रिंट आउट निकालने के लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिल जाएगा, तो उसको प्रिंट आउट निकाल के रख लीजिएगा। बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की। मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका क्या बोलता है बेसिकली कि ऑनलाइन टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी एग्जाम होगा, 100 मार्क्स का रहेगा मैक्सिमम मार्क्स, ठीक है। और उसके बाद दूसरा जो रहेगा वो रहेगा सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट। तो जब आप इसको क्वालिफाई कर जाएंगे तब आपको सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें कि आपको कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है, वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ठीक है। और इसके बेसिस पे मेरिट लिस्ट आपका तैयार किया जाएगा सीबीटी एग्जाम के बेसिस पे। आपको लाना कितना है, अगर मैं सीबीटी की बात करूं तो 40 मार्क्स आपको लाने हैं एसटी एससी वालों को और फिजिकली हैंडीकैप ओबीसी वालों को 45 मार्क्स और जनरल और ईडब्ल्यूएस को 50 मार्क्स लाने हैं कम से कम, ताकि आप सिलेक्ट हो सके, क्वालिफाई कर सके, ठीक है। उसके बाद सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट का भी दिया हुआ है, ठीक है, 100 मार्क्स में से टोटल आपको निकालना है, इतना आपको परसेंटेज आना चाहिए, ठीक है। वन इस टू थ्री के रेशियो में बुलाया जाएगा। अब वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, तो आपका सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट के लिए जब आपको बुलाया जाएगा तो उस समय आपका सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। और अगर इनकेस आप आपने डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं किए हैं before attending the supervisory skill test, then उस केस में आपको सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट नहीं दिया देने जाएगा, आप नहीं दे सकते सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट, ठीक है। तो ये सब बातों का ध्यान रखिए। नेक्स्ट है आपका अलाउंसेस की बात। तो आ, जो एस टी एस सी वाले और फिजिकली हैंडीकैप्ड और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, जो आउट स्टेशन से आ रहे हैं पेपर देने, तो उनको जो है तो आपका ये ट्रैवलिंग अलाउंस प्रोवाइड किया जाएगा। उनका सेकेंड एसी तक का किराया जो है तो उनको वापस कर दिया जाएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसीलिए जब आप सीबीटी एग्जाम देने जाएंगे और सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट एग्जाम देने जाएंगे तो उस समय आपको फॉर्म फिलअप करके रखना है। एनएमडीसी की वेबसाइट पे वो आपको मिल जाएगा ट्रेवलिंग अलाउंस वाला फॉर्म, एंड उसको फिलअप करके और उसके साथ अपना टिकट अटैच करके आपको ले जाके वहां पे सबमिट कर देना है। उसके पहले, एग्जाम देने के पहले करना है, ठीक है। बाकी सब तो नॉर्मल सी चीजें हैं, ठीक है। हाँ, एक इंपॉर्टेंट डाटा कि जिसके में भी सीजीपीए एसजीपीए के फॉर्मेट में अगर आपका कॉलेज में मार्क्स दिए गए हैं, ग्रेडिंग सिस्टम है, तो उस केस में आप उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे। मार्कशीट के पीछे आपका दिया गया है तो वहां से उसके फॉर्मूले के बेसिस पर आप कन्वर्ट करके फिर उसके बाद एंट्री करिएगा। इस बात का ध्यान जरूर रखना, नहीं तो रॉन्ग इंफॉर्मेशन के चक्कर में आपका पूरा का पूरा फॉर्म कैंसिल हो सकता है, ठीक है, सिलेक्शन नहीं होगा। इसके साथ ही आपका फॉलोइंग एक्टिविटीज जो है एनएमडीसी की वेबसाइट पे आपको समय समय पर मिलता रहेगा, जिसमें कि आपका एलिजिबल कैंडिडेट्स का ऑनलाइन टेस्ट का सीबीटी एग्जाम कब होगा, एलिजिबल कैंडिडेट्स कौन है उसकी लिस्ट निकालेगा। उसके बाद ये ऑनलाइन टेस्ट मार्क्स का कितना आया कैंडिडेट्स का ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम में, उसकी पूरी लिस्ट निकालेगा। उसके बाद सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट के लिए कौन एलिजिबल है उसकी लिस्ट निकालेगा। उसके बाद सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट में कैंडिडेट्स के कितने मार्क्स है उसका लिस्ट निकालेगा। और finally the list of the provisionally selected students वहां पर निकाला जाएगा। तो जिसने अभी तक तैयारी चालू नहीं की है, जल्दी से तैयारी चालू कर चालू कर दो यार, क्योंकि बहुत ही अच्छा मौका है। अभी तक जहां पर भी आप जॉब कर रहे थे, जो भी प्राइवेट कंपनीज थी, तो ये गवर्नमेंट जॉब मिलने का एक अच्छा खासा मौका है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। सब्सक्राइब इसलिए करना ताकि जो इस टाइप की इंफॉर्मेशन है वो रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे आपको, ठीक है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then all the best and thank you so much. Good night everyone.